वहीं पंजाब में विधानसपत चुनाओ 2022 के लिए 20 फरवरी को वोट डाले जाएंगे मदान होने में एक हफते से भी कम का समय बचा है ऐसे में राजजनाइक पार्टियों ने अपने प्रचार में तेजी ला दी तो कॉंग्रस ने पंजाब में सत्ता वापसी के लिए पूरी ताकत जोग दी है पार्टि के पूर वध्यक्ष राहूल गांदी ने मंगलवार को राजपुरा में चुनावी रैली को संभोधित किया पंद्रा लाक रुपे बैंक अकाउंट में डाल दूँगा अब नहीं कहते हैं अब पंजाब आते हैं तो रोजगार की बात नहीं करते हैं काले धंद को मिटाने की बात नहीं करते हैं आज आते हैं बीजेप के लोग आते हैं ड्रंग्स की बात करते हैं कहते हैं अगर हमारी सरकार आएगी तो हम ड्रंग्स के खिलाफ इंस्टिट्यूट भूलें हैं अरे भही आपकी सरकार नहीं आने वाली है ताइम दाय क्यों कर रहा बीजेपी के लोग और अकाली दल के ल राहुल गांदी बक्वास कर रहा है राहुल गांदी को कोई समझ नहीं है पंजाब में ड्रग्स की कोई समझ नहीं है BJP के लोगों ने कहा अकाली दल के लोगों ने कहा बादल जी ने कहा जुनियर बादल है मैंने बात बोली क्योंकि मैं सोच समझ के बोलता हूँ मेरे बारे में आप दो चीजे समझ लीजिए जब मैं मुझ खोलता हूँ सोच समझ के बोलता हूँ एक तरफ मैं कह रहा हूँ कि नुक्सान होने वाला है लाखों लोग मरने जा रहे हैं दूसरी तरफ प्रधान मंत्री कहते बहिया थाली वह जाओ, थाली वह जाओ, थाली वह जाओ, थाली वह जाने के बाद कहते हैं, बाई और भेनो, अब मुबाइल फोन की लाइट चमकाओ, और जो भी अपनी सच बोल रहा है, जो पूरे नेश को बता रहे थी, यहाँ पे, जबर्दस नुक्सान होने वाला है, उसका बीजेपी के लोग, प्रधान मंत्री, अमिद शाह, यह सब आम आदमी पार्टी के लोग, अकाली दर के लोग कहरें नहीं, इसको कोई समझ नहीं, तुफान आया, कहा गायब हो गई यह लोग, आज आम आदमी पार्टी कहती है, जिह हमने मौला क्लिनिक खोला। सबसे पहले मौला क्लिनिक शीला दिक्षी चीने खोले थे पहला जूट दूसरा जूट ये आपके जो मौला क्लिनिक थे ये कोविट के समय कहां गाँ हो गए जो रोज हमें टीवी पे हस्पतार के बहार गारियों में बिन आक्सिजन के लोग मढ़ते दिखे आपके मौला क्लिनिक कहां थे